इस बेल आइकन को इग्नोर मत कीजिए, इसे दबाएँ और the Sadaknama की सारी नोटिफिकेशन पाएँ।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं दी Sadaknama डॉट कॉम। इस समय मैं मौजूद हूं सिरसा में और आपको दिखा रहा हूं तस्वीरें कि हाल ही में गांव खैरेकां से लेकर के ओटू हेड तक नया बाईपास है वो बनाया गया है और इस बाईपास की मैं तस्वीरें आपको दिखा रहा हूं। करीब 20 किलोमीटर लंबा ये बाईपास है जो बनाया गया है और ये कहूँगा कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने 2015 में ये घोषणा की थी इस बाईपास को बनाने के लिए और ये बाईपास है वो बनकर तैयार हो गया है और वाहन भी यहाँ से चलने लग गए हैं। ये कह सकता हूँ कि इस बाईपास से खास करके जो ओटू हेड से यानी कि जो रानियां से डबवाली जाने वाले जो लोग हैं वो इस बाईपास से जा सकते हैं। ओडा जाने वाले लोग हैं रानिया से जो ओडा जाएंगे वो भी इसी बाईपास से जा सकते हैं। इसके अलावा हिसार जाने वाले लोग हैं वो भी इस बाईपास से जा सकते हैं, चाहे दिल्ली जाने वाले लोग, तमाम सारे ऐसे ऐसे गांव हैं जहां पे इस बाईपास का इन लोगों को फ़ायदा मिलेगा। और ये कह सकता हूं कि आ, करीब उन्नीस सौ तिहत्तर पॉइंट अठानवे लाख रुपए की राशि इस बाईपास पर खर्च की गई है और इसका निर्माण कार्य पूरा हो चुका है और वाहन जो है तेज़ रफ्तार से इस बाईपास पर चलने लग गए हैं। हालांकि सुरक्षा के लिहाज से इस बाईपास पर रोड के दोनों ओर बड़ी जो ग्रिल है लोहे की वो लगाई गई है ताकि रात के समय में जो वाहन चालक है वो रोड से अपनी वाहन है वो नीचे ना उतार पाए, तो उसको लेकर के सुरक्षा की दृष्टि से ये जो है वो लगाया गया है ग्रिलें। इसके साथ मैं ये कहूँगा कि इस खैरेकां से शुरू होते ही इस बाईपास पे चाहे झोड़ नाली की बात करूँ, चकराइया गांव की बात करूँ, तो ऐसे कई गांव हैं वो इस बाईपास पे पड़ते हैं और अनेक सारी जो ढानियाँ हैं वो भी इस बाईपास पे मिलेंगी, पड़ेंगी। खास बात ये भी है कि घग्गर नदी के बांध पे ये बाईपास है वो बनाया गया है, क्योंकि ये कह सकता हूँ घग्गर नदी का ये सरकारी बांध है जिस पे ये रास्ता बनाया गया है और क्योंकि एक तरह से इस रास्ते बनने से जहां बांध मजबूत हुआ है वहीं लोगों को इसी बांध के ज़रिए एक दूसरे गांव जाने में भी जो आसानी हुई है। क्योंकि ये कह सकता हूँ घग्गर नदी के बांध पे ये बाईपास बनाया और पहला ही गांव है खैरेकां से मैं बात करूँ मीरपुर की या अहमदपुर की, उसके बाद झोड़नाली गांव की बात करूँ और इसके बाद ओटू, चकराइयाँ, अबूतगढ़, तमाम ऐसे गांव हैं जिन गांव के लोगों को इस बाईपास का लाभ मिला है। वहीं ओटू हेड से भी जो लोग हैं वो जा सकते हैं, चाहे डबवाली की बात करूं, ओडा की बात करूं, कालावाली की बात करूं या रोड़ी मानसा से होते हुए पंजाब के जाने की बात करूं या हिसार भी इसी रास्ते के ज़रिए वो जा सकते हैं और जो शहर का, सिरसा शहर का जो ट्रैफिक है उससे वो आसानी से बच सकते हैं, क्योंकि ये कह सकते हैं कि ये जो बाईपास है ये बन करके तैयार हो गया है और अभी भी काफ़ी जो कम संख्या है वाहनों की यहाँ पे और लोगों को चलने में भी काफ़ी यहाँ पे आसानी हो रही है। लगातार हमारे साथ आप बने रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर ये वीडियो आप फेसबुक या ट्विटर पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया।